नीलू ने जल्दी जल्दी किचन का सभी काम निपटाकर सिलाई के लिए समय निकालना चाह रही थी। उसी समय कोई दरवाजा खटखटाने लगा। नीलू दौड़कर गई दरवाजा खोलने तो सामने अपने पुराने रसोइये चाचा को वहां किसी महिला के साथ खड़े थे। नीलू हैरान रह गई उनको देखकर। नीलू ने कहा, चाचा बहुत दिनों के बाद आपने याद किया, कैसे आने हुआ? तब रसोईया चाचा बोले, बेटा पहले मुझे अंदर तो आने दो, मुझे अपनी गलती का एहसास तब हुआ। तब नीलू ने तुरंत दरवाजा के सामने से हट गई और उनको अंदर ले आई। दरवाजा बंद करके नीलू भी उनके पास आकर बैठ गई। तो वह नीलू को देखकर रोने लगे, बोलने लगे, बिटिया मैंने कहा था जब भी आपको मेरी आवश्यकता हो तो मुझे जरूर बुलाना, लेकिन बिटिया तुमने तो मुझे बुलाया ही नहीं। यहाँ तक कि अनूप बाबू भी इस दुनिया को छोड़कर चले गए, फिर भी किसी ने मुझे नहीं बुलाया। माँ जी भी चल बसी, मैं तो गांव चला गया था, यहाँ मेरी बिटिया रहती थी, उसी से मिलने के लिए आया, तब मुझे सब कुछ पता चला, यह मेरी बिटिया है। इतना कहकर साथ में आई उस महिला और उनकी बेटी जो कि तीस पैंतीस साल की उसकी उम्र रही होगी, उनका भी दुबली पतली सी काया, लेकिन चेहरे पर मुस्कुराहट थी। नीलू ने कहा, चाचा जी अब आपकी तबीयत कैसी है? तो वो कहने लगे, बिटिया अब मेरी तबीयत का क्या, बुढ़ापे का समय है, जैसे तैसे बीत ही रहा है, लेकिन बाबूजी कहाँ हैं? तो बाबूजी अंदर कमरे में हैं। तो वह उठकर पिताजी से मिलने चले गए। उनके जाने के बाद नीलू ने उनकी बिटिया से पूछने लगी, कहाँ रहती हो आप? तो उसने बताया कि मैं यहीं बस्ती में रहती हूँ। तो नीलू ने पूछा, कौन कौन है घर में? तो वह कहने लगी, सब लोग थे लेकिन अब कोई नहीं है। नीलू ने पूछा, क्यों, कहाँ चले गए सब लोग? तो दुखी मन से वो कहने लगी, मेरे पति ने मुझे छोड़ दिया क्योंकि मुझे बच्चे नहीं हो रहे थे, अब मैं कहीं काम करती हूँ और वहीं रहती हूँ। तो नीलू को यह सुनकर बहुत दुख हुआ। यह सुनकर तब तक कि चाचा जी भी पिताजी से मिलकर चले आए थे और वहीं नीलू के पास बैठकर कहने लगे, बिटिया जी क्या हो गया सब, बाबूजी तो जैसे पहचान ही नहीं रहे हैं, कितने दुबले हो गए हैं। नीलू क्या बोलती। नीलू ने कहा, हाँ चाचा जी, उनको अपने बेटे के जाने का गम सता रहा है और इसी गम में माताजी भी चली गई, लेकिन नीलू अब कैसे छोटे बेटे को किसके भरोसे छोड़कर गम मनाऊं, मुझे तो इसके अलावा कुछ और सोचने का समय ही नहीं मिलता चाचा जी। वह मेरे सर पर हाथ रखकर समझाते हुए कहने लगे, बिटिया तू इस घर में खुशियां लेकर आई थी तो मैं बहुत निश्चिंत होकर इस घर से चला गया। अब लक्ष्मी आ गई है, अब सब ठीक रहेगा, लेकिन मुझे क्या पता यह खुशी तेरे नसीब में सिर्फ कुछ वर्ष वर्षों के लिए थी।
इंसान ही तो नहीं जानता बेटा कि कब किसका समय कैसा हो जाए। मौसम की तरह से हम इंसानों के भाग्य भी बदलते रहते हैं। अब कैसे गुजारा हो रहा है बिटिया, कैसे तुम सब संभाल रही हो? तो नीलू कहने लगी, चाचा जी कुछ ना कुछ तो मैं कर ही रही हूँ, इसमें मेरा और मेरे बेटे का गुजारा हो जाएगा। चाचा जी कहने लगे, चिंता मत कर बिटिया। नीलू बोली, जी चाचा जी सब ठीक हो जाएगा। और नीलू मुस्कुराते हुए कहने लगी, बहुत हौसले वाली हो बिटिया। चाचा जी नीलू से बोले, मुझे पता है तू सब ठीक कर लेगी। यह देखो मेरी बिटिया है, इसकी भी कहानी कुछ अजीब ही है। नीलू ने कहा, मुझे पता चला चाचा जी, इसके पति ने इसके साथ क्या किया। कहने लगे चाचा जी, इधर उधर भटकती रहती है, सही लोग इसको मिलते नहीं, जहाँ भी काम करने जाती है कुछ ना कुछ इसके साथ गलत हो जाता है, फिर कुछ दिनों में ही काम इसको छोड़ना पड़ता है। मैं भी किसके सहारे इसको अपने साथ ले जाऊं, मैं कमाता नहीं हूँ, बहू मेरी है, वो बहुत तेज है, इसको बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, इसलिए मैं कुछ कर भी नहीं सकता। तब नीलू ने कहा, चाचा जी एक बात कहूँ? तो वो कहने लगे, हाँ बिटिया बोलो। तो नीलू ने कहा, इसे मेरे पास छोड़ जाएं, अगर आपको मेरे ऊपर विश्वास है, क्योंकि मेरे पास कोई नहीं है। मैं काम शुरू कर रही हूँ, घर से ही सिलाई करना और खिलौने बनाना, तो इसे जो कुछ भी आता हो तो तो ये मेरा थोड़ा हाथ बटा देगी, मुझसे जितना हो सकेगा मैं इसके लिए करूँगी। चाचा जी को थोड़ा सुकून आया। नीलू की बातों को सुनकर खुश होते हुए कहने लगे, बिटिया इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता। तू भी औरत है, औरत का दुख समझ सकती है, और मैं तुम्हारे पास इसे छोड़कर निश्चिंत होकर अपने गांव जा सकता हूँ। इसका कौन है इस दुनिया में, रहने का कोई ठिकाना नहीं। तुम्हारे पास रहेगी, तुम जो भी कहोगी वह काम करेगी, बदले में दो वक्त का खाना और तन ढकने के लिए कपड़ा इसको मिलता रहे, बस यह इसी में खुश रहेगी। तो नीलू ने कहा, नहीं चाचा जी, इसे मेरी बड़ी बहन समझकर यहाँ मेरे पास छोड़ जाइए। नीलू तो उसका नाम भी नहीं पूछा कि उसका नाम क्या है। तो उनका तब धीमी आवाज में उसने खुद ही कहा, किरण, मैंने कहा है ना किरण जी, आज से आप मेरे पास रहेंगी। मैं अकेली थी, अब आप हो गई हैं, एक से दो भले। आपको जो भी आता हो आप वो कीजिए और अपना ही घर समझकर यहाँ रहें। कुछ भी चाहिए मुझसे बोलिएगा। तब चाचा जी कहने लगे, हाँ बेटा, बहू रानी बहुत अच्छी है, इसे अपना समझना। अब मैं जा रहा हूँ। और इतना कहकर वो जाने लगे। तो नीलू के पास कुछ पैसे थे, नीलू ने उन्हें देना चाहा, लेकिन चाचा जी ने नहीं लिया और नीलू को आशीर्वाद देकर चले गए। नीलू ने उन्हें चाय नाश्ते के लिए कहा, लेकिन वो नहीं रुके, कहने लगे, नहीं बेटा, रहने दे, मेरा बस का टाइम हो गया है। बस में जाते जाते तुम सभी से मिल लिया, यही मेरे लिए बहुत है। अब तुम्हारे पास मेरी एक जिम्मेदारी किरण के रूप में है, उसे देखना बहू तुम। और इतना बोलकर वो अपनी बेटी किरण को समझा कर चले गए। उनके जाने के बाद नीलू किरण को कहने लगी, जाओ जाकर नहा लो और तब तक मैं खाना बना दे रही हूँ, खा लेना। अपना कपड़ा नीलू ने किरण को देकर उसे नहाने के लिए भेज दिया और खुद किचन में आकर उसके खाने की व्यवस्था करने लगी। सब्जी तो थी, चार पांच रोटियां सेक कर नीलू ने उसका जो अब इंतजार करने लगी। और उधर किरण नहाकर नीलू के कपड़े पहन के निकली, तब उसका रूप कुछ और ही हो गया। उसने थाली जो किरण को पकड़ाई, वह संकोच से थाली पकड़ ली और एक किनारे जाकर बैठकर खाने लगी। खाना खा चुकने के बाद जब किचन में थाली रखने गई, जो बर्तन अभी जो नीलू ने धुले नहीं थे, तो किरण ने फटाफट सारे बर्तन धोकर पूरा किचन साफ सुथरा कर दिया। नीलू ने आकर जब देखा तो देखती ही रह गई। उसका किचन देवांश की वजह से इतना समय उसे मिल नहीं पाता था और साफ सफाई वह कर पाए। आज अपने किचन को नया रूप देखकर उसे बहुत अच्छा लगा। नीलू को अब किरण का साथ मिलने से बहुत ही राहत मिलने लगी थी। अब किरण नीलू के बेटे को अब बहुत अच्छे से संभालती थी। उसका नहलाना, सुलाना, बाहर घुमा कर लाना और किचन भी उसने संभाल लिया था। अब किरण पिताजी के सारे काम करने लगी थी। पिताजी को अच्छे से अब केयर उनकी होने लगी, उनका ध्यान रखना रखा जाने लगा तो वह पहले से थोड़े बेहतर दिख रहे थे। अधिकतर समय पिताजी को नीलू जहाँ काम करती थी वहीं पर बैठा देती थी। पिताजी नीलू को काम करते देखते और बहुत खुश होते। धीरे धीरे वह नीलू के बेटे के साथ खेलने लगे। बाहर गार्डन में जो पौधे मुरझा गए थे उनमें पानी डालना रहता था। उसके लिए नीलू जानबूझकर पिताजी से कहती, पिताजी थोड़ा गार्डन देख लो, आपके हाथों का एहसास पाकर पौधे भी जी उठेंगे। क्योंकि पिताजी पहले से ही बहुत अच्छा पौधों की देखभाल करते थे। उन्हें बागवानी का बड़ा शौक था। घर के बगल में थोड़ा सा खुली जमीन थी, उसी में पिताजी ने पहले कुछ ना कुछ साग सब्जियां उगाया करते थे। अनूप जी के जाने के बाद वह बिल्कुल इन चीज़ों को जो भूल ही गए थे, इनमें दिलचस्पी लेना उन्होंने बंद कर दिया था। सारे बगीचे के पौधे मुरझा गए थे, तो पिताजी ने एक दिन किरण के साथ मिलकर उस छोटे से ज़मीन के टुकड़े की सफाई की और फिर उसमें पौधों और बीजों को लगाया और अच्छे से उनकी देखभाल करने लगे।
नीलू के लिए तो यही बहुत था कि पिताजी अब अकेले अपने कमरे में नहीं रहना चाहते थे। नीलू का घर धीरे धीरे किरण के आने के बाद फिर अपनी रफ्तार में आ गया था। किरण का सहयोग और आरती दीदी का साथ मिलने से कि नीलू अपने ऑर्डर जितने भी मिले थे खिलौने के सब एक हफ्ते के अंदर ही उसने तैयार कर लिए थे और उन्हें मार्केट में किरण के साथ और आरती दीदी के साथ ले जाकर सभी दुकानों पर पहुंचाया। सभी दुकानदार समय से पहले मिल जाने की वजह से बहुत खुश थे। नीलू का काम देखकर, काम में सफाई देखकर वे नीलू की तारीफ कर रहे थे। बोले, मैडम आपको बहुत जल्दी बहुत बड़ा काम करवा दूंगा। और कहा, मैडम आप सदर मार्केट जाकर होलसेल का काम देख लें, वह भी आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होगा और हम लोगों का भी आप ऑर्डर लेते रहना। मार्केट में पहले वाले यह दुगना उसे जो नीलू को ऑर्डर मिला था पहले से, और नीलू और भी तेजी के साथ अपना काम पूरा करना चाह रही थी। लेकिन आरती दीदी ने कहा, नीलू मैं एक दो औरतों को तुम्हारे पास ले आऊंगी, लेकिन उसके लिए मशीन चाहिए, कैसे करोगी? तो नीलू ने कहा, मैं पिताजी से बात करके देखती हूँ, अगर वह कुछ पैसे मुझे दे देंगे तो मैं तीन मशीन और खरीद लूँगी। घर पर आकर नीलू ने पिताजी से बात की, पिताजी मुझे कुछ पैसे चाहिए जिससे मैं सिलाई मशीन लेना चाहती हूँ और अपने काम को बढ़ाना चाह रही हूँ। पिताजी ने कहा कि मुझे तो कुछ पता नहीं बेटा, याद ही नहीं आ रहा कि मेरे अकाउंट में कितना पैसा होगा। आज तुम मेरे साथ बैंक चलो, मैं देखता हूँ, क्योंकि पेंशन का पैसा भी हर महीने पूरा का पूरा निकल जाता है, तो देखना पड़ेगा। नीलू पिताजी के साथ बैंक गई तो बैंक में जब पता चला कि पिताजी के अकाउंट में साठ हजार रुपये कुल हैं, तो नीलू ने अकाउंट से पचास हजार रुपये निकाले, दस हजार नीलू ने अकाउंट में छोड़ दिया और फिर नीलू सिलाई मशीन खरीदने पिताजी के साथ दुकान पर गई। जिस दुकान पर गई वह शहर का एक प्रसिद्ध दुकानदार था। जैसे ही काउंटर पर पिताजी के साथ नीलू पहुंची तो काउंटर के उस तरफ बैठा शख्स पिताजी को देखकर हाथ जोड़कर बाहर आ गया। पिताजी थोड़ा सा भटक रहे थे, उनको याद नहीं आ रहा था। तब वह व्यक्ति खुद ही कहने लगा, लग रहा है आपने मुझे पहचान नहीं रहे हैं। पिताजी ने कहा, शायद मैंने देखा है लेकिन पहचान नहीं आ रहा है। तो वह व्यक्ति कहने लगा, यह मेरा ही दुकान है और आपने मेरे घर के बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आ गया था जिससे आपने ठीक करवाया था और फिर उसका दस प्रतिशत ही मुझे बिजली का बिल जमा करना पड़ा था। मैं तो आपका बहुत एहसानमंद हूँ, शायद ज़िंदगी भर आपका एहसान नहीं भूलूंगा। आप बहुत पहले से कमज़ोर हो गए हैं। तब पिताजी हंसते हुए कहने लगे, हाँ भाई, शरीर साथ नहीं दे रहा, यह मेरी बहू है, इसको सिलाई मशीन खरीदना था।
अपना खुद का काम करती है। जब दुकानदार ने सुना कि मुझे तीन चार सिलाई मशीन लेना है तो वो कहने लगे, मैडम आप चिंता ना करें, मैं अच्छी क्वालिटी की मशीन आप जितना चाहेंगे उतना आप मेरी दुकान से ले जा सकती हैं। अभी आप तीन सिलाई मशीन लेकर जाएं, जो कि मेरे पास अच्छी कंपनी की हैं। तो नीलू ने सोचा, हाँ अभी तो इतना ही चाहिए और उसे बाद में और देखा जाएगा, सोचने लगी, क्योंकि नीलू को ऑर्डर और पेमेंट जो उन्हें देकर वह चली गई। दूसरे दिन आरती दीदी ने दो औरतों को लेकर नीलू के घर आई। एक का नाम रीमा और दूसरी का नाम अनीता था। उन्होंने बताया कि पास की बस्ती से आई हैं। नीलू ने उनका नाम पता एक डायरी में लिख लिया और उनसे पूछा कि आपको पैसे कितने चाहिए? तो वह बोली, कितना देर काम करना होगा? नीलू ने कहा, आप दिन के पाँच घंटे मुझे दे दो, दस बजे आइए आप लोग और सुबह के चार बजे चले जाइए। तब उन्होंने अपनी तनख्वाह पाँच हजार बताया। इस तरह से नीलू दोनों को दस हजार रुपया महीना देना था। तो नीलू ने आरती दीदी की तरफ देखा तो वह समझ गई। उन दोनों महिलाओं को वो कहने लगी, देखो अभी तो इनके पास इतना नहीं है, लेकिन जल्दी इनका काम बढ़ेगा तब यह तुम दोनों को इतना दे पाएंगी, लेकिन अभी इसको काम बढ़ाना है। जैसे जैसे काम इसको मिलने लगेगा वैसे इसे तुम दोनों की तरक्की भी करती जाएगी, लेकिन अभी अपना काम समझकर इसकी मदद करो। एक दो महीने के बाद जैसे इसका काम बढ़ेगा यह खुद तुम लोगों का पैसा बढ़ा देगी। अभी तुम लोग तीन तीन हजार रुपये में काम करो, मंजूर हो तो बताओ। वे दोनों औरतें कुछ देर चुप रहीं। जो रीमा थी उसने कहा, ठीक है दीदी, लेकिन दो महीने बाद आप जरूर मेरा पैसा बढ़ा दीजिएगा। जब वह रुक गई और उसे रुका हुआ देखकर अनीता भी बोली, ठीक है दीदी, मैं भी काम करने के लिए तैयार हूँ, मेरा भी पैसा आप दो महीने के बाद बढ़ा देना। नीलू ने कहा, यदि मैं दो महीने बाद नहीं कर पाऊँ तो तुम लोग मुझे छोड़कर चली जाना। वे बोली, ठीक है ना। वे दोनों हंसने लगी। अब बोली, ठीक है। नीलू ने सबसे पहले उन्हें बिठाया और किरण को बोला, चाय पिलाओ। किरण चाय बनाकर लाई और सब लोगों ने चाय पी। नीलू का व्यवहार देखकर वह तुरंत कहने लगी, दीदी आप अपने जैसी ही हो, कोई बात नहीं, हम बिना पैसा लिए भी आपका यह एक महीना तो काम कर देंगे। नीलू ने कहा, नहीं बाबा, मुझे किसी की हाय नहीं चाहिए, वैसे भी मैं बहुत परेशान हूँ, तुम लोगों की मजदूरी मारकर मुझे राजा नहीं बनना। तो वे लोग हंसने लगे। फिर एक दिन नीलू ने अपने खिलौने के सैंपल लेकर के आरती दीदी के साथ सदर मार्केट गई, जहां होलसेल के खिलौने की दुकान थी। नीलू अपना सैंपल दिखाकर उनसे पूछा, इस तरह का चाहिए आप लोगों को खिलौने? तो वह व्यक्ति जो कि शायद उस दुकान का कर्मचारी ही था, बोला, आप मालिक के पास जाएं।
नीलू ने कहा, कहाँ मिलेंगे आपके मालिक? तो वे कहने लगे, अभी तो घर पर हैं, एक घंटे के बाद वो आएंगे। नीलू ने दीदी से पूछा, क्या हम लोग इंतजार करें? तो दीदी ने कहा, आओ चलो, तब तक और दुकानों पर पूछते हैं और फिर यहाँ आएंगे। नीलू को यह बात सही लगी और नीलू आरती दीदी के साथ आसपास की कई दुकानों पर अपनी सैंपल दिखाकर उनसे पूछा। सभी संतुष्टिपूर्ण जवाब कहीं से नीलू को नहीं मिला और फिर नीलू उसी दुकान पर जहाँ पहले आई थी वहीं आ गई। तब तक मालिक वहाँ आ चुके थे। शायद वे बहुत से कस्टमर भी थे जो दुकान पर आ चुके थे। वहाँ से नीलू आरती दीदी के साथ एक किनारे खड़ी हो गई। तभी एक मुस्लिम महिला जो बुर्का पहने हुए थी वह बोली, आप लोग भी आई हो, क्या खरीदना है, कहाँ से आई हो? तो नीलू चुप थी, लेकिन आरती दीदी ने कहा नहीं कि नहीं, हम लोग खरीदने के लिए नहीं आए हैं, हम लोग यहाँ माल देते हैं होलसेल में। और मैं नीलू ने जो दीदी का मुंह देखने लगी, दीदू झूठ क्यों बोल रही हो? लेकिन वह उन्होंने अपनी आंख से धीरे से नीलू को चुप रहने का इशारा किया। तब वह महिला बोली, अच्छा कहाँ से लाकर माल सप्लाई यहाँ करती हो? तब आरती दीदी ने कहा, हमारी स्वयं की फैक्ट्री है। तुरंत वह महिला इतना सुनते ही उन दोनों को एक तरफ आने को कहा और फिर आगे बढ़ गई। वह आगे चली जा रही थी, उसके पीछे आरती दीदी और नीलू जा रहे थे। फिर एक बड़ी सी गाड़ी के पास वह खड़ी हो गई। गाड़ी के अंदर कोई बुजुर्ग बैठे हुए थे और महिला गाड़ी की खिड़की के पास जाकर कुछ बात की। उस बुजुर्ग ने उससे, फिर उस बुजुर्ग जो वो बाहर निकल कर आए और उन दोनों को देखकर कहने लगे, आपका वर्कशॉप है? तब आरती दीदी ने कहा कि घर से ही काम करते हैं हम लोग और हमारा घर इंदिरा नगर में है। तब उस बुजुर्ग ने जो उनसे कहा, अपना सैंपल दिखाइए। तो उन्होंने तुरंत अपने थैले में से सारे सैंपल निकालकर उनके सामने गाड़ी के ऊपर रख दिए। तो यह देखकर वो हैरान होने लगे, कहने लगे, बिटिया यह सब आप लोगों ने बनाया है? तब आरती दीदी ने नीलू की तरफ हाथ बढ़ाया और कहा कि इन्होंने। तब उस बुजुर्ग ने अपनी जेब से एक कार्ड निकालकर नीलू को पकड़ा दिया और कहा, तुम दोनों इस पते पर आओ, मैं वहीं मिलूंगा और फिर हमसे बात होगी। नीलू अभी भी असमंजस की स्थिति में थी, यह कौन है? शायद उस बुजुर्ग को नीलू के असमंजस को महसूस कर लिया था, इसलिए वह साथ में खड़ी उस महिला ने उन्हें बताया कि इन्हें बताओ मैं कौन हूँ। तब वह महिला बताने लगी कि ये कानपुर के बहुत बड़े खिलौनों के दुकान के मालिक हैं। इनकी शहर में सात दुकानें खिलौनों की हैं, जिसमें से चार दुकान सिर्फ ऐसे ही खिलौनों की हैं जो छोटे से लेकर बड़े बड़े टेडी बियर और खिलौनों की दुकानें और तीन दुकानें लेडीज बैग्स। और आरती दीदी और नीलू ने उन्हें फिर नमस्कार किया और कहा, ठीक है, हम आ जाएंगे कल आपसे बात करने। नीलू और आरती दीदी वापस घर आ गईं। फिर वो कहीं नहीं गईं। दोनों आज बहुत खुश थीं। इधर उधर भटकने से अच्छा है एक जगह से अच्छे से बात हो जाए और वहीं से हाँ उन्होंने ऑर्डर मिल जाए तो फिर इधर उधर जाने का समय और पैसा दोनों की बचत होगी। दोनों खुश होकर घर आईं और नीलू दीदी, नीलू ने जो आरती दीदी से कहा रास्ते में, नीलू अगर यह ऑर्डर हमें मिल जाता तो कल हम लोग पार्टी करेंगे। नीलू ने हंसते हुए कहा, ठीक है दीदी ज़रूर। और इस तरह घर पहुंचकर नीलू ने सारी बातें पिताजी को और किरण को बताई। अभी जो मार्केट में नीलू को ऑर्डर मिला था। अनीता और सीमा और किरण के साथ मिलकर नीलू ने वहीं के ऑर्डर पूरे करने थे। दूसरे दिन अनीता और रीमा को और किरण को नीलू ने काम समझाकर आरती दीदी के साथ नीलू उस कार्ड पर दिए गए पते पर पहुंच गए। उनका नाम राशिद अंसारी था। वह एक खिलौने की दुकान थी जहां नीलू और आरती पहुंची थी। वह वहां बैठे हुए थे। उन्हें देखकर वह दुकान के पीछे जो आरती और नीलू को लेने आ गए, जहां बहुत ही सुंदर एक ऑफिस बना हुआ था। उन लोगों को बैठाकर उन्होंने चाय कॉफ़ी पूछा तो आरती दीदी ने चाय के लिए बोल दिया तो वो बेल बजाकर एक नौकर से चाय और बिस्किट लाने के लिए कहा। फिर हम लोगों से वो बात करने लगे। वह सारी बातें बहुत डिटेल में पूछ रहे थे कि हम यह कैसे और क्यों कर रहे हैं। तब आरती दीदी ने नीलू के बारे में सब बताया और सब कुछ जानकर वे बहुत दुखी हुए और कहने लगे कि बेटी अब तुम बहुत ही अच्छी जगह पर आई हो। मैं अपने साथ साथ जो भी मेरे व्यापारी भाई खिलौनों खिलौने वाले हैं उन सभी से भी मैं आप लोगों का परिचय करा दूंगा और इंशाअल्लाह यदि चाहे तो आपका काम बहुत तेज़ी से बढ़ेगा और ख़ुद का अपना वर्कशॉप बनाएंगी। समाज में आप जैसी महिलाओं के लिए मेरे दिल में बहुत ही इज्जत है, जो अपने घर में रहते हुए अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करते हुए घर और बच्चों को संभालते हुए इतने बड़े पैमाने पर इतना कुछ करने का दम रखती हैं। ऐसी महिलाओं को मैं तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ। मुझसे जितना हो सकता है बेटा मैं आपके लिए काम, आपके लिए जो काम करूँगा। और इतना कहकर वह फ़ोन पर कुछ नंबर मिलाने लगे। करीब पाँच छः लोगों से नीलू के काम के बारे में उन्होंने बात की और नीलू के सामने ही उन सभी लोगों की जो उनकी तरफ जो देखा और बात हुई। फिर वह अपने एक स्टाफ को बुलाकर नीलू के द्वारा लाए गए सारे सैंपलों को उन व्यक्तियों के फ़ोन नंबर और एड्रेस पर भेज दिए। तब तक चाय भी आ गई थी। सब लोग मिलकर चाय पीने लगे और कहा कि खुद भी चाय जो अंसारी साहब थे पीने लगे। अब लोगों के साथ जो नीलू बहुत खुश थी कि अभी भी इस दुनिया में बहुत अच्छे लोग हैं। अंसारी साहब का व्यवहार देखकर नीलू को बहुत ही उनके लिए आदर की भावना उत्पन्न हो रही थी। लेकिन नीलू चुपचाप जो बैठी थी कुछ बोल नहीं रही थी। पता नहीं कितने बड़े आदमी क्या समझ बैठे। अभी नीलू यही सोच रही थी। तब तक वह महिला जो कल उन लोगों को सदर मार्केट में मिली थी वह आ गई। अंसारी साहब ने उससे इन लोगों का परिचय कराया और कहा कि यह भी मेरी मुंह बोली बेटी है। तब उसने अपना नाम बताया और कहा कि मेरा नाम फातिमा है, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं था, लेकिन अंसारी चाचा ने मेरे सिर पर हाथ रख दिया। अब मैं इनकी पर्सनल सेक्रेटरी हूँ। उस दिन मैं उस दुकान से ऑर्डर लेने गई थी कि तब तक आप लोगों से बात हो गई। मुझे बहुत बुरा लग रहा था कि मेरी वजह से उस दुकान का नुकसान हुआ जहां यह महिला ऑर्डर लेने गई हुई थी। शायद इनसे मिलना ही था, तभी मैं वहां से जाने के बाद भी दूसरी बार फिर आई थी उस दुकानदार मालिक से मिलने के लिए। अगर मुझे पहले ही मिल जाता तो मैं इस महिला से कहाँ मिल पाती और फिर मुझे अंसारी साहब कैसे मिलते। यही सोचकर मेरे मन में तसल्ली हुई। शायद किसी के दुख के साथ ही दूसरे की खुशी जुड़ी होती है। ईश्वर जो करते हैं वह अच्छे के लिए करते हैं। अंसारी साहब ने तब तक मुझे अपना ऑर्डर नोट कराया। नीलू ने उनका ऑर्डर सुनकर परेशान थी। किस कितने दिनों तक उसे जो लग जाएगा यह ऑर्डर पूरा करने में। बहुत बड़े पैमाने में उसे ऑर्डर मिला था। अभी तो वह जहां नीलू का सैंपल भेजे थे वहां से क्या रिस्पांस मिलता है यह अभी बाकी था। अंसारी साहब के पास अब जहां जहां सैंपल नीलू का पहुंचा था वहां वहां से फोन आ रहे थे। अंसारी साहब कुछ नोट करते जाते, अब फोन पर बात करते जाते और 45 मिनट बाद उन्होंने फ़ोन रखा था। फिर वह नीलू से खड़े होकर खुशी से कहने लगे, बेटा सब लोगों ने तुम्हारा यह सैंपल को बहुत पसंद किया है, बस अब समय से उनका काम भी करके दिखा दो। और सब लोगों ने आपको एडवांस के रूप में दो लाख रुपए भेजे हैं। मैं आपको ये पाँच लाख का चेक दे रहा हूँ।
और नीलू जितना आश्चर्यचकित नहीं थी, उससे ज़्यादा तो आरती दीदी को आश्चर्य हुआ। अंसारी साहब का मुंह देखे जा रही थी। फिर दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़कर गर्मजोशी के साथ एक साथ कहा, हाँ हम कर लेंगे, बस हमें दो महीने का समय दीजिए। अंसारी साहब ने कहा, ठीक है बेटा, मैं सबसे बता दूंगा कि आपको थोड़ा वक्त दिया जाए, निश्चिंत रहें, मेरा आदमी अभी आता ही होगा उन लोगों से ऑर्डर लेकर। कुछ देर बाद अंसारी साहब का स्टाफ भी आ गया। सभी लोगों ने चेक ही भेजा था। सबका चेक देखकर नीलू के दिल की धड़कनें बहुत तेजी से धड़कने लगी। हाथ पैर कांप रहे थे। नीलू पसीने से तरबतर थी। कैसे मैं इनका काम पूरा कर पाऊंगी? लेकिन आरती दीदी ने हौसला दिया, सब हो जाएगा, चिंता मत करो। मैं अंसारी साहब का धन्यवाद करके और उन्हें कहा कि नीलू ने आपको चाचा जी कह के बुलाऊं, आपको बुरा तो नहीं लगेगा? अंसारी साहब हंसने लगे और हंसते हुए जो नीलू के सिर पर उन्होंने हाथ रखा और कहा, जा बेटी अपना काम कर, मेरा यह नंबर है, जब किसी चीज़ की आवश्यकता हो तो बताना, कोई भी परेशानी हो बिना संकोच के मुझे फ़ोन करना। नीलू ने कहा, ठीक है चाचा जी, मैं ज़रूर बताऊंगी। और वे दोनों घर वापस आ गए। रास्ते भर में नीलू और दीदी प्लानिंग करते हुए आ रही थी, कैसे उन्हें लोगों की और ज़रूरत पड़ेगी, मशीनों की भी ज़रूरत पड़ेगी। अब नीलू के पास बीस से बाईस लाख रुपए थे। इतने रुपए में तो बहुत अच्छे से अब माल भी खरीद सकती थी और मशीन भी। घर आकर किरण को नीलू ने कहा, अनीता और सीमा भी थी, तो नीलू ने कहा, आज किसी को भी घर नहीं जाना है और सब मिलकर यहीं पार्टी करेंगे, बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है। अनीता और रीमा ने कहा, कल से तुम और पांच औरतों को ले आओ, लड़की हो औरत हो कोई भी हो उसे लेकर आओ, मुझे ढेर सारा ऑर्डर मिला है, सब दो महीने के अंदर ही पूरा करना है। सब बहुत खुश हुई और फटाफट पार्टी की तैयारी शुरू हो गई। पिताजी ने सुना तो उनके अंदर इतना जोश भर आया कि देवांश को गोद में उठाकर वो नाचने लगे खुश होकर। पोते और दादा को देखने नीलू देखने लगी तो सामने उसे जो अनूप जी का मुस्कुराता हुआ चेहरा आ गया, जैसे उन्हें जो नीलू के ऊपर गर्व हो। नीलू भी उन्हें देखकर मुस्कुराने लगी और मन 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 ही मन उनको प्रणाम करने लगी। वह कहने लगी, बस आप मुझे अपना आशीर्वाद सदैव ही देते रहें, मेरे पास होने का एहसास जो आप मुझे कराते रहिए कि आप हमेशा मेरे साथ हैं और मेरे हृदय में आपकी छवि हमेशा बसी रहे।
अब एक दिन पिताजी के साथ नीलू बैंक गई। वहां जाकर उसने अपना एक अकाउंट खोला। सभी चेक जमा करके सब फॉर्मेलिटी पूरी करके मशीन, सिलाई मशीन वाले की दुकान पर गई। वहां पर पांच और सिलाई मशीन का ऑर्डर देकर आई। घर आई तो देखा रीमा और अनीता कुछ और महिलाओं को लेकर आई थी। तब नीलू ने उनसे बात करके सब कुछ सारा काम समझाया। तभी सिलाई मशीन लेकर उस दुकान के मालिक शर्मा जी स्वयं लेकर आए थे। गाड़ी से मशीनें उतरवा कर अंदर रखवाने लगे तो नीलू ने देखा कि पांच के जगह पर छह मशीनें थी। तब नीलू ने शर्मा जी से कहा, शर्मा जी मैंने पांच मशीनों का ऑर्डर दिया था, लेकिन छह मशीनें दिख रही हैं, यह क्यों? तब शर्मा जी ने मुस्कुराते हुए पिताजी को देखते हुए कहा, एक मशीन मैंने अपनी तरफ से आपको यह गिफ्ट की है, यह मेरी तरफ से आप रखिए। नीलू ने कहा, अरे नहीं शर्मा जी, इसकी क्या ज़रूरत है, ऐसा नहीं, हमने पांच मशीनों के पैसे दिए हैं तो आप हमें पांच मशीनें ही दीजिए। तो शर्मा जी कहने लगे, अरे नहीं नहीं, आपको और भी मशीनों की बहुत ज़रूरत पड़ेगी और एक मेरी तरफ से। तब पिताजी ने कहा, अरे रख लो बेटा, शर्मा जी शायद मेरा उधार चुकाना चाह रहे हैं। नीलू समझ गई कि पिताजी का उनका बिजली का बिल कम करवाना शायद इसी वजह से शर्मा जी जो गिफ्ट दे रहे हैं। नीलू ने फिर कुछ नहीं कहा और चुपचाप सारी मशीनें अंदर रखवा दी। शर्मा जी भी अपना पेमेंट लेकर पांच मशीनों का चले गए। नीलू अब बाकी के काम मार्केट से जाकर जो आरती और किरण के साथ मार्केट से कच्चा माल और सामग्रियों को इकट्ठा करते लेकर आई। अब नीलू को थोड़ा जगह और बनाना था। एक तरफ तैयार हुआ माल रखवाना था और एक तरफ खिलौने तैयार करने थे। तो नीलू एक गोदाम के रूप में छत पर शेड डलवा कर गोदाम के रूप में बनवाना चाह रही थी। पिताजी से बात की, पिताजी भी तैयार हो गए। फिर वह छत पर गोदाम बनाने के लिए काम शुरू हो गया। एक महीना होते होते नीलू के पास बहुत सारे वर्कर और जगह की व्यवस्था नीलू ने कर ली थी। अब तेजी के साथ नीलू अपना काम पूरा कर रही थी। फिर वह दिन भी आया जब नीलू अंसारी जी को फोन की, अंसारी जी सारा माल तैयार है। तब अंसारी जी ने कहा कि बेटा आप परेशान मत हो, आप अपने घर का एड्रेस हमें दे दें, किसी को मैं भेज रहा हूँ गाड़ी के साथ, सारा माल आप लोड करवा दीजिए। लेकिन एक काम कीजिएगा कि आप जहाँ जहाँ का माल हो उस बंडल पर वहाँ का नाम एड्रेस के साथ लिख दीजिए और कितनी संख्या में है यह भी लिखना।
नीलू ने वैसे ही किया। सभी माल तैयार था, सभी बंडल बन गए थे, बड़े बड़े बंडल बनाए गए थे। अंसारी जी को छोड़कर बारह बंडलें थी। कुछ घंटों के बाद गाड़ी आ गई। सारा माल गाड़ी में भरा गया। गाड़ी के पीछे नीलू और पिताजी एक टैक्सी से चल दिए। सबसे पहले अंसारी जी का सारा माल गाड़ी से उतरवा कर उसकी काउंटिंग करा कर फिर बाकी का पेमेंट लेकर गाड़ी और जो कस्टमर थे वहाँ वहाँ पर सभी माल उतरवा कर सभी का काउंटिंग कराकर पेमेंट लेते हुए और फिर से सभी जगहों से ऑर्डर लेकर देर रात वे घर पहुँचे। ऐसे ही अब नीलू के साथ साथ पिताजी भी बहुत अधिक व्यस्त रहने लगे थे। नीलू के पास कम से कम तीन से चार दर्जन कर्मचारी थे। दो दर्जन तक कर्मचारी खिलौनों को तैयार करते थे। एक दर्जन व्यक्ति उन खिलौनों को पैक करता और फिर मार्केट से सारा सामान लाने का काम करते। अब नीलू अकाउंट से ही संबंधित सारे काम देखती थी और स्वयं जाकर मार्केट से अपनी देखरेख में सारे मटेरियल की खरीदारी करती थी। फिर जब ऑर्डर और पेमेंट भी जो नी, नीलू खुद जाकर ले लेती थी, यही उसका काम था। व्यवस्था काफ़ी बढ़ गई थी। दिन जाते देर नहीं लग रही थी। अब देवांश पाँच साल का हो गया था। उसको स्कूल में दाखिल कराना था क्योंकि वह बहुत शैतानी करने लगा था। छोटा था, स्कूल जाने लगा देवांश तो अनुशासित रहने लगा था। अपने आप को बिल्कुल अपने काम में समर्पित कर दिया था नीलू ने। पिताजी भी नीलू का पूरा साथ दे रहे थे। हाँ, इस बीच आरती दीदी की तबीयत खराब रहने लगी। वह नीलू के साथ नहीं रह पाती थी। नीलू समय समय पर उनके घर जाकर उनका हालचाल लेती रहती थी। जो जितना हो सकता उतना वह उनकी हेल्प करती, क्योंकि बहुत कठिन समय पर उन्होंने नीलू का साथ दिया था और ऐसे लोगों का साथ तो कभी नहीं छोड़ा सकती थी नीलू। किरण अभी भी नीलू के साथ ऐसे ही मन लगाकर उसके घर को संभाल रही थी। अब तो ऐसा लगता था कि वह अपना घर संभाल रही है। सारे वर्करों को देखकर अपने अधिक से अधिकार से सारे वर्करों को डांट कर काम करवाती थी किरण। उस तरह से तो जो नीलू कभी नहीं कर पाई थी। ऐसे ही एक दिन की बात है, सब कुछ जैसे सपने जैसा लग रहा था। नीलू कहाँ से कहाँ आ गई है और यह सब अभी अनूप जी के प्यार और अब प्रभु की कृपा से संभव हो सका है।
एक दिन अंसारी जी ने नीलू से कहा, बेटा आजकल स्मार्टफोन चलन में है, इस पर सब कुछ है। तुम इसे ढूंढ लोगी तो तुम्हारे मतलब की सारी चीज़ें तुम्हें इस पर मिलेंगी। तुम और भी वैरायटी की चीज़ें कैसे बनाई जाती है, बहुत सब चीज़ सीखो और मार्केट जाने की तुम्हें आवश्यकता नहीं है। अब मार्केट में तुम्हारा नाम है, तब तुम फ़ोन पर ही सारे मटेरियल मंगा सकती हो। नीलू ने सुना तो उसे बहुत अच्छा लगा। बोली, हाँ, यह तो मैंने कभी सोचा नहीं था।
फिर नीलू फोन पर सर्च करके और सारे मटेरियल वाली जगह पर नीलू ने फ़ोन किया तो वह लोग खुद ही सभी सामान लेकर नीलू के पास आते। सैंपल के तौर पर नीलू को दिखा देते, जो नीलू को पसंद आता उसका जो वह घर में बैठे बैठे ऑर्डर देती तो सारा सामान घर आ जाता। नीलू को यह अच्छा नहीं लगता था कि उसे नीलू वापस कर देती थी, फिर उसकी जगह पर दूसरा सही सामान आता। कभी कभी कलर डिसाइड करने में नीलू कंफ्यूज हो जाती तो फ़ोन पर तब उन्हें कहती कि आप अपने पास जितने भी कलर हैं और वह सभी ले आइए, मैं उनमें से पसंद कर लूँगी। फिर ऐसा ही होने लगा, नीलू का काम और आसान हो गया। फिर नीलू ने पता लगाया मार्केट में नया क्या आ रहा है, लेकिन फिर नीलू ने सोचा मेरे लिए जो मैं कर सकती हूँ वही काम बहुत है। अब नीलू इसी पर अपना सारा ध्यान लगाती और नीलू ने यही किया। देवांश भी अब बहुत समझदार हो गया था। उसके पास स्कूल से जुड़ी बहुत सी बातें होती थी जिनको वह नीलू को सुनाता। नीलू कभी कभी घर में नहीं होती या व्यस्त रहती तो वह किरण से कहता, लेकिन किरण उसकी बातें समझ नहीं पाती थी तो वह गुस्सा होकर अपने दादाजी के पास जाता और जब वह भी नहीं समझते तो गुस्सा होकर वह किरण जो अपनी माँ नीलू को फ़ोन करता और कहता, आप कहाँ हो माँ? तो नीलू पूछती, क्या हुआ बेटा? नीलू घबरा जाती। तब देवांश कहता, कुछ नहीं हुआ। तो नीलू बोलती, बोलो क्या बात है? तब वह अपनी तोतली भाषा में बोलता, कोई मेरी बात नहीं समझता है, सबके सब मूर्ख हैं, आप जल्दी आओ ना, मुझे आपसे बात करनी है। तब नीलू को हंसी आती और कहती, आ रही हूँ बेटा, बस थोड़ी देर में। और जैसे ही वह घर पहुँचती तो देवांश दौड़कर नीलू से लिपट जाता। नीलू उसे गोद में उठाकर बहलाने लगती, लेकिन वह अपनी सारी बातों को जब तक बोल नहीं देता तब तक चुप नहीं होता। नीलू सारी थकावट जो उसकी दूर हो जाती अपने बेटे की प्यारी प्यारी बातें सुनकर। उसके लिए तो माँ भी वही थी और पिता भी वही थी। अब तो हर साल उसके कपड़े छोटे होते जाते। एक बार बेटे के स्कूल का यूनिफॉर्म लेने मार्केट गई तो वहाँ छोटे बच्चों के बैग देखे जो कि टेडी बियर का रूप था। नीलू को बहुत अच्छा लगा। नीलू ने उसे अपने बेटे के लिए खरीदा और घर आकर उसने ध्यान से देखा और फिर अंसारी जी को फ़ोन किया। उन्हें बताया कि मार्केट में बच्चों का बैग आया है जो कि टेडी बियर की तरह से है, उसे भी मैं बना सकती हूँ। तो वो कहने लगे कि इसके ऑर्डर के साथ एक दर्जन उसे भी बनाकर भेजना, फिर देखते हैं। नीलू ने कहा, ठीक है चाचा जी।
दूसरे ही दिन नीलू ने उसकी कटिंग करके वर्करों को बुलाकर समझा दिया कि कैसे उसकी सिलाई करनी है और उन्हें बताया कि एक दर्जन बैग इस तरह के बनाने हैं, तो वह तैयार हो गए उसे बनाने के लिए। दो दिन के बाद नीलू के सामने एक दर्जन बैग पड़े हुए थे, उसमें भी सुंदर सुंदर से। नीलू की वर्कशॉप में एक लड़की थी, उसका काम सिर्फ खिलौनों की फिनिशिंग का काम करती थी। वह खिलौनों को अपने डेकोरेशन से एक अलग रूप दे देती थी। उसके हुनर की नीलू घायल थी और नीलू उससे बहुत ही खुश रहती थी, क्योंकि उसके हुनर से तो नीलू कायल हो गई थी। बहुत ही शौक और चंचल थी। उसका नाम कंचन था। कंचन ने बैग को भी बहुत अच्छी तरह से डिजाइन लुक दिया। नीलू हैरान थी और खुश होकर उसे उसके काम के लिए जो शाबाशी दी और साथ ही उसे इस महीने में बोनस देने का वादा किया। वैसे भी समय समय पर नीलू अपने सभी वर्करों को बोनस देती रहती थी, त्योहारों पर गिफ्ट देती, जिससे खुश होकर वे बहुत ही लगन से अपना काम करते थे। नीलू इस बार ऑर्डर के साथ वह तैयार किए हुए सारे बैग भी लेकर आई। अंसारी जी बैग देखते ही बहुत खुश हो गए और कहने लगे, बिटिया यह वाला बैग ऑर्डर आप सिर्फ मेरा लेना, क्योंकि तीन दुकानें मेरी मार्केट में बैगों की भी हैं, लेकिन अभी तक सिर्फ लेडीज़ पर्स ही रखता था, लेकिन अब ये बच्चों वाले बैग भी मैं रखूँगा। अब आप मेरे लिए सिर्फ इस बैग को बनाएं। नीलू ने उनसे वादा किया कि मैं सिर्फ आपके लिए ही यह बैग तैयार करूँगी। धीरे धीरे समय बीतता गया और नीलू का जो काम बैग की वजह से और भी बढ़ गया था, जिसकी वजह से नीलू को और बड़ी जगह की ज़रूरत पड़ने लगी और अब नीलू जगह की तलाश करने लगी। वह उसे मिल भी गई। पहले नीलू ने सोचा कि किराए पर मैं ये जगह लूँगी, लेकिन उसके मालिक को पैसे की आवश्यकता थी, वह उसे बेचना चाहते थे। तब नीलू ने अंसारी जी से बात करके पैसे की व्यवस्था हो जाने पर नीलू ने उसे खरीद लिया। वह पंद्रह सौ स्क्वायर फीट पे की जगह थी। बहुत बड़ा एक हॉल और तीन कमरे बने हुए थे। नीलू ने उसकी साफ सफाई और पेंट करवा कर धनतेरस के दिन उसमें पूजा पाठ करवा कर पूरा वर्कशॉप नीलू ने यहाँ पर शिफ्ट कर दिया। देवांश अब हाई स्कूल कर चुका था। वह पढ़ने में भी बहुत अच्छा था। बहुत मन लगाकर वह पढ़ाई करता था। एक दिन नीलू ने उससे पूछा कि बेटा बड़े होकर आप क्या बनोगे? तो उसने बहुत ही मासूमियत के साथ कहा कि माँ, पढ़ाई लिखाई सिर्फ कुछ बनने के लिए या फिर अच्छी नौकरी के लिए की जाती है। मेरे सारे दोस्त तो यही कहते हैं, कोई कहता है कि मैं डॉक्टर बनूंगा तो कोई कहता है इंजीनियर बनूंगा, किसी को पुलिस बनना है तो किसी का टीचर बनना है, लेकिन माँ मैं सोच रहा हूँ मैं सिर्फ आपका बेटा ही बना रहना चाहता हूँ। मुझे बहुत आश्चर्य हुआ कि मेरा बेटा इतना बड़ा कब हो गया जो इतनी बड़ी बात कर रहा है।
नीलू ने कहा, फिर भी बेटा कुछ तो करना होगा ना, तुम्हारी पसंद क्या है, मैं यह जानना चाहती हूँ। तो देवांश ने नीलू से कहा कि माँ, मैं आपका काम संभालूंगा, आपने इतना मेहनत किया है, मैं बड़ा होकर बस आपको आराम दूंगा, आपका सारा काम मैं करूँगा। नीलू ने उसे अपने सीने से लगा लिया और अपने बेटे का माथा चूम लिया। अपने बेटे की बातें सुनकर नीलू सोच में पड़ गई, कैसे कहूँ बेटे से कि इसके पापा का क्या सपना था। वह तो एक आईएएस ऑफिसर बनना चाहते थे और इसकी वजह से उन्होंने जी जान लगाकर पढ़ाई की थी। अपने पाँच साल के दाम्पत्य जीवन का भी सुख इन सपनों की वजह से उसने कभी महसूस नहीं किया था। जब भी नीलू कहती चलो कहीं बाहर चलें, साथ में घूम फिर आएं, या फिर माँ जी और पिताजी भी कई बार कहते जाओ थोड़ा घूम फिर आओ तुम दोनों, तब वे कहते जिंदगी भर तो घूमना फिरना ही है, अभी मेहनत करके और जो मैं चाहता हूँ उस ऊंचाई तक पहले पहुँच जाऊँ, तब तो जीवन भर ऐश करना है। यही सोचकर और कभी ना खुद जीवन को भरपूर जी पाए और ना ही मुझे समय दे पाए, जिसका नीलू को जिंदगी भर दुख रहेगा। और इस कारण से नीलू ने सोचा था जो काम अनूप पूरा नहीं कर पाए थे या जिंदगी ने उन्हें मौका नहीं दिया, वह मैं अपने बेटे से जरूर करवाऊंगी। लेकिन बेटे की सोच देखकर नीलू खुद सोच में पड़ गई कि कैसे कहूँ उससे कि तेरे पापा का क्या सपना था। दिल की बातें अपनी कोई ऐसा था कि ही नहीं जिससे वो पर्सनली कोई बात शेयर कर सके। समझ नहीं आता था किससे कहूँ ये सारी बातें। दिन तो बीत जाते काम में, और जब वह बहुत ज़्यादा थकी रहती तो रात में बिस्तर पर गिरते ही नींद भी आ जाती। लेकिन कभी रात में नींद टूट गई तो फिर सो नहीं पाती थी। सोचते सोचते कब सुबह हो जाती पता नहीं चलता था। जब से देवांश थोड़ा बड़ा हुआ, समझने लगा सारी परिस्थितियां, तब से और भी कभी मुझे जगा हुआ देखता तो रात में, क्योंकि वह नीलू के पास ही सोता था। और जब भी नीलू रात में देर तक जगी रहती तो बोलता था, मम्मी आप चिंता मत करें, मैं सब ठीक कर दूंगा, सब ठीक हो जाएगा, मैं जानता हूँ आप क्या सोचती हैं। मेरे सभी दोस्तों के मम्मी अपने पापा से सारी बातें शेयर करती हैं, लेकिन मेरे तो पापा नहीं है, तो आप मुझसे शेयर कीजिए मम्मी अपनी बातें। उसकी बातों को सुनकर नीलू को बहुत सुकून मिलता और नीलू उसे अपने सीने से लगा लेती और फिर कहती, मेरे लिए यही बहुत है बेटा कि आप मेरे पास हो, हमेशा अपनी माँ के पास रहना। जैसे तुम्हारे पापा मुझे अकेला छोड़कर चले गए, उस तरह से तुम कभी मुझे छोड़कर नहीं जाना।
तब मेरा हाथ पकड़कर देवांश कहता और अपनी माँ के आंसू पोंछता और बोलता, माँ आप बिल्कुल चिंता मत करो, मैं हमेशा ही आपके साथ रहूँगा। मुझे बहुत सुकून मिलता था। नीलू को बहुत अच्छा लगता कि उसका बेटा उसको समझता है। यह सोचकर कि चलो मेरे पास तो देवांश है, लेकिन किरण के लिए महसूस की किरण के पास तो उसे कोई नहीं है। उसकी भी तो दिल में कभी ना कभी कोई बातें होती होंगी जो किसी से वो कहना चाहती होगी, लेकिन कह नहीं पाती थी। यही सोचकर नीलू ईश्वर को धन्यवाद देती और अनूप जी का ध्यान करते हुए कहती, मुझे फिर एहसास होता ही नहीं कि मैं गलत हूँ। मेरे पास तो अनूप जी भी है और मेरे आस पास ही हैं वो, और मुझसे दूर कभी नहीं जा सकते। और कब सुबह हो जाती, कब सुबह होते ही फिर वह अपने रोजमर्रा के कामों में लग जाती। आज सुबह से ही देवांश और नीलू बेचैन होकर बार बार अपना फ़ोन चेक कर रहे थे, क्योंकि आज देवांश का इंटर का रिजल्ट घोषित होने वाला था। किरण ने नाश्ता डाइनिंग टेबल पर रख दिया था, तो हम सभी ने अनमने ढंग से नाश्ता किया और नीलू अपने वर्कशॉप पर जाने लगी तो देवांश ने कहा कि माँ कुछ देर और रुक जाओ। नीलू देवांश की घबराहट और बेचैनी को महसूस कर रही थी। नीलू ने उसे समझाया, बेटा रिजल्ट तो आज आना है और आगे आएगा ही, लेकिन आप परेशान मत हो, मुझे पक्का विश्वास है मेरा बेटा टॉप करेगा। देवांश हंसने लगा तो नीलू ने उसके बालों को सहलाते हुए बोली कि मेरा बेटा बहुत ही जीनियस है, मुझे पूरा विश्वास है कि आप बहुत अच्छा करोगे। तब तक देवांश का मोबाइल फ़ोन बज उठा। वह तुरंत कॉल अटेंड करके बात करने लगा और बात करते ही उसने टीवी खोल दिया। तुरंत ही उसे लोकल न्यूज़ चैनल लगाया और नीलू कुछ समझ नहीं आया उसे। नीलू ने पूछा कि क्यों बेटा टीवी क्यों खोले हो? इस समय उसने हाथ से नीलू को चुप रहने को कहा। कुछ देर बाद देवांश का नाम ही देवांश ने स्टेट लेवल पर टॉप किया था। वह राज्य में तीसरे स्थान पर था। नीलू खुशी से चीख पड़ी। देवांशी भी खुशी के मारे जो अपनी माँ के गले लग गया। फिर वह अपने दादाजी के पास जाकर उनके पैर छूकर आशीर्वाद लिया। तो पिताजी ने पूछा, क्या बात है? तो उन्हें हाथ पकड़कर जो देवांश टीवी के सामने खड़ा कर दिया। जब पिताजी ने टीवी में सुना और देखा उसका नाम बोला जा रहा है तो हम सभी को चुप करके ध्यान से वो सुनने लगे। टीवी में बताया गया देवांश ने पूरे राज्य में तीसरा स्थान प्राप्त किया है। इतना सुनना ही था कि पिताजी भाव विभोर होकर देवांश को गले से लगा लिया। नीलू ने तुरंत मिठाई मंगाई और पूरे मोहल्ले में और वर्कशॉप में नीलू ने मिठाई बंटवाई।
और तब तक शाम होते होते चारों तरफ खबर फैल चुकी थी और मिलने आने वाले लोग साथ में मीडिया वाले भी आ गए। सभी ने देवांश की बहुत तारीफ की और मीडिया वाले ने सभी के साथ और पिताजी के साथ देवांश की तस्वीरें लेने लगे। मीडिया वाले नीलू से भी बात की देवांश के शौक के बारे में और नीलू के बारे में। देवांश के पिताजी क्या करते हैं, कहाँ हैं। वह जब उन्हें पता चला कि देवांश के पिताजी नहीं हैं तो वह पूरे विस्तार से देवांश के बारे में जानकारी प्राप्त करने लगे और मोहल्ले के कुछ लोगों से जो उन लोगों के बारे में पूछताछ करते हुए सारी बातों की जानकारी प्राप्त करने के बाद मीडिया वाले चले गए। दूसरे दिन सभी न्यूज़पेपरों में देवांश की चर्चा थी और साथ ही जो नीलू के कामों को लेकर भी बहुत विस्तार से और नीलू और देवांश के फोटो के साथ छपी हुई थी। सभी लोग न्यूज़पेपर में छपे हुए अखबार को जो पढ़ते कि उसमें जो खबर लग, लिखी हुई थी अखबार के अंदर छपी हुई थी और उससे नीलू की, नीलू से व्यक्तिगत रूप से जानने लगे थे। उन लोगों का फ़ोन भी आने लगा था और सभी लोग देवांश के रिजल्ट का और नीलू की उपलब्धियों के बारे में बताते हुए उसे बधाई देने लगे। एक दिन मैं अपनी वर्कशॉप पर जो नीलू काम कर रही थी तभी उसे दिल्ली से किसी सागर आनंद जी का फ़ोन आया और नीलू के पास वे कहने लगे, नीलू जी मैंने आपके बारे में सुना है। मैं महिलाओं की मासिक पत्रिका गृह शोभा में मेरी सहेली जैसी पत्रिकाओं में डायरेक्टर हूँ। मैं अपनी पत्रिका के लिए आपसे इंटरव्यू लेना चाहता हूँ। आप अपना बहुमूल्य समय कब देना चाहेंगी? मुझे एक दो दिन में कृपया बता दें। मैं तो नीलू ने कहा, ठीक है, आप कल आ जाएं। तब सागर आनंद जी ने कहा, मेरा एक रिपोर्टर आपके पास आएगा आपका इंटरव्यू लेना है, जिसका नाम किशन है। मैं फिर अपने काम में जो नीलू व्यस्त हो गई। शाम तक नीलू के दिमाग में यही बात जो निकल चुकी थी। दूसरे दिन नीलू अपने वर्कशॉप पर थी कि तभी फ़ोन आया कि मैं किशन बोल रहा हूँ और दिल्ली से आपका इंटरव्यू लेने आया हूँ, आप इस समय कहाँ हैं? तब नीलू को याद आया, अरे मैंने उन्हें वर्कशॉप का एड्रेस बताकर यहीं बुला लिया, क्योंकि नीलू ने अपना ऑफिस भी यहीं बनवा लिया था। थोड़ी देर बाद किशन जी जो नीलू के ऑफिस में आ गए और नीलू ने बहुत ही गर्मजोशी के साथ जो उनका स्वागत किया। तो किशन जी ने भी बहुत ही गर्मजोशी के साथ अपना हाथ बढ़ाया और बोले, हेलो मिसेस नीलू जी, कहते हुए तो किंतु नीलू ने शिष्टाचार निभाते हुए उन्हें अब दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम किया। वह तुरंत ही अपने दोनों हाथ समेटते हुए जो नीलू के प्रणाम का उत्तर भी उन्होंने प्रणाम करते हुए ही दिया। नीलू ने उनको बताते हुए उनसे पूछा, क्या आपको यहाँ आने में ज़्यादा तकलीफ तो नहीं हुई? तब वह बोले, भाई आप तो पूरा फेमस हैं इस जगह पर, एक बार नाम लेते ही तुरंत ऑटो वाले ने मुझे यहाँ पहुँचा दिया।
तो नीलू थोड़ा झेप गई। वह बहुत ध्यान से उसे और उसके ऑफिस को देख रहे थे। नीलू ऑफिस में लगी हुई राधा कृष्ण की पेंटिंग की उन्होंने तारीफ की। फिर नीलू ने अनूप जी का एक बड़ा सा तस्वीर और अपनी सासू माँ की एक तस्वीर जो ऑफिस में लगाई थी, जिसे देखते हुए कहने लगे, शायद यही आपके पति हैं और यह सासू माँ की तरफ वह हाथ करते हुए बोले। तब नीलू ने कहा, हाँ यही मेरी माँ है। तो वो कहने लगे, आपकी माँ? उन्होंने ऐसे बोला। तो नीलू ने कहा, जी हाँ मेरी माँ, अनूप जी की माँ। तब आश्चर्य से उन्होंने कहा, ओहो, तो यानी आपकी सासू माँ बहुत बढ़िया थी। तब तक चाय नाश्ता आ गया और चाय नाश्ता करने के बाद वे बोले, अब मैं इंटरव्यू में आपका ले सकता हूँ क्या मैम? तो नीलू ने कहा, जी आप जो पूछिए, जो पूछना चाहते हैं। वह बहुत गौर से एक एक सवाल पूछते और नीलू सभी सवालों के जवाब देती गई। किंतु उन्होंने एक सवाल बहुत ही व्यक्तिगत पूछा कि आप अपनी ज़िंदगी में किसी और को लाना क्यों नहीं चाहा? क्या इतनी कम उम्र में आपके हस्बैंड आपको छोड़कर चले गए? और लोगों को देखकर या कभी खुद में भी अपनी शारीरिक आवश्यकताओं की वजह से कभी दूसरी शादी करने के लिए नहीं सोचा क्या? बेटे को उसके पिता का प्यार नहीं देना चाहती थी आप? नीलू यह सवाल सुनते ही थोड़ी नर्वस हो गई, लेकिन बहुत कुछ सोचकर फिर नीलू ने जवाब दिया, पहली बात कि मुझे कभी यह एहसास नहीं हुआ कि अनूप जी मेरे साथ नहीं है, इसलिए मुझे कभी ज़रूरत नहीं हुआ अपनी ज़िंदगी में किसी और को उनकी जगह देने के लिए। और जहाँ तक रह गई मेरे शारीरिक आवश्यकता, तो इसके लिए मेरे पास समय नहीं है। मैं अपनी सारी सोच, अपने काम और अपने परिवार का अपने बेटे के इर्द गिर्द ही मैंने लगा रखी है, और फिर इसके अलावा कोई भी आवश्यकता या सोच मेरे ऊपर हावी नहीं हो सकती। हम जो सोचते हैं वही मेरे मन और दिमाग की आवश्यकताएं बन जाती हैं। तो हम सोचें ही क्यों ऐसा? अपनी उस एनर्जी को मैं किसी सकारात्मक कार्यों में क्यों न लगाऊं जिससे कि मेरा सामाजिक, पारिवारिक और स्वयं की शारीरिक और मानसिक विकास हो। मेरा विकास मेरा परिवार, मेरा बेटा है। इसके अलावा सिर्फ मेरा काम है, यही सब कुछ है और इन्हीं सब चीज़ों पर मैं समर्पित हूँ। इन सब के अलावा मेरी ज़िंदगी में किसी अन्य सोच या किसी भी तरह की आवश्यकताओं की कोई जगह नहीं है। मैं हर हाल में अपने आप में संतुष्ट हूँ। और फिर यह वर्कशॉप में गए, वहाँ की सभी महिलाओं से जाकर मिले और उन सबसे बात की, क्योंकि नीलू की वर्कशॉप में अधिकतर महिलाएं ही थीं। इन सबसे मिलकर बात करके वो फिर नीलू के पास आए और आकर कहा, इतनी महिलाओं को आपने रोजगार दिया है, यह बहुत बड़ी बात है। आपने अपने आप को इतने अच्छे तरीके से मेंटेन रखते हुए इस समाज में सभी महिलाओं के लिए एक प्रेरणा का कार्य किया है।
आपसे मैं फिर से जो मिलने की आशा रखता हूँ। अब मैं चलता हूँ। इतना कहकर किशन जी जाने लगे तो नीलू ने उनको प्रणाम किया और उन्हें गेट तक छोड़ने आई। नीलू भी उनका व्यवहार नीलू को बहुत अच्छा लगा और सबसे अच्छा लगा उनका शानदार व्यक्तित्व। उनका व्यक्तित्व बहुत ही रौबदार था। वह एक मिलनसार व्यक्ति थे। नीलू उनके बारे में सोचते हुए फिर अपने ऑफिस में आ गई और अपने काम में लग गई। नीलू का यह इंटरव्यू एक महीने के अंदर ही उनकी पुस्तक में छप गया और वह पुस्तक की एक प्रतिलिपि नीलू के पास भी आई। नीलू की फोटो बहुत ही सुंदर आई थी। बहुत ही अच्छे से जो नीलू के शब्दों को सुंदर तरीके से पूरे विस्तार से जो नीलू की पूरी जीवनी छपी हुई थी। साथ में इंटरव्यू वाले के सारे प्रश्न और उत्तर साथ में छपे हुए थे। इसके बाद सागर आनंद जी का नीलू के पास फोन आया। वे पूछ रहे थे कि आपने पढ़ा अपना इंटरव्यू, कैसा लगा आपको? नीलू ने कहा बहुत अच्छा लगा। और फिर वो नीलू के काम की तारीफ करते हुए नीलू के अच्छे भविष्य की शुभकामनाएं देने लगे। नीलू ने उन्हें धन्यवाद देकर फोन रख दिया। जैसे ही समय बीत रहा था, धीरे धीरे समय बीत गया और दस साल बीत गए। आज नीलू का घर पहले की तरह आज भी दुल्हन की तरह सजाया गया था। अब नीलू पहली बार जब इस घर में दुल्हन बनकर आई थी, आज देवांश की दुल्हन इस घर में आई है। नीलू जितनी खुश है कि खुशी में वह सभी मेहमानों के पास जाकर अपनी बहू के बारे में सभी से पूछ रही थी, आपको मेरी बहू कैसी लगी? सभी लोगों से उसकी तारीफ सुनकर फूली नहीं समा रही थी। देवांश दिल्ली से एमबीए किया और वहीं पर उसे आकांक्षा से मुलाकात हुई। आकांक्षा भी कानपुर की है। उसने भी देवांश के साथ ही एमबीए कंप्लीट किया है। पढ़ाई पूरी करने के बाद देवांश ने अपनी माँ का वर्कशॉप संभाल लिया और फिर एक दिन आकांक्षा के पापा जो नीलू से मिलने आए तो उन्हें पता चला कि देवांश के अफेयर के बारे में। तो नीलू ने देवांश से पूछा कि मुझे पहले क्यों नहीं बताया आकांक्षा के बारे में? तो वह शर्माते हुए कहने लगा कि माँ, मैं बताने ही वाला था आपको कि अंकल आ गए। नीलू ने कहा, लेकिन तुमने बताया नहीं और तुम्हारे अंकल भी थोड़ा देर से आए, क्योंकि दो दिन पहले ही मैंने तुम्हारी शादी कहीं और तय कर दी। क्या तुम मेरी पसंद की लड़की से शादी नहीं करोगे? तो नीलू दुखी होते हुए उससे पूछी तो वह थोड़ा सा उदास होकर कहने लगा, ऐसी कोई बात नहीं है माँ, आप जहाँ चाहोगी वहीं मैं शादी करूँगा। आकांक्षा के पापा भी उठकर जाने लगे और कहने लगे कि ठीक है, अब आप मुझे आज्ञा दें। वह जाने लगे तब नीलू ने कहा, मैंने तो आपको आज्ञा तो दी ही नहीं जाने के लिए, आप कैसे जा सकते हैं? और वे और देवांश नीलू को घूरने लगे। उनको ऐसे देखते हुए नीलू को हंसी आ गई और नीलू ने हंसते हुए कहा, देवांश, मुझे आकांक्षा से मिलना है, मुझे तुम पर विश्वास है। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि तुमसे पूछे बगैर मैं तुम्हारी जिंदगी का अहम फैसला खुद करूं।
दूसरे ही दिन एक पार्क में आकांक्षा नीलू से मिलने आई। नीलू को वह बहुत अच्छी लगी आकांक्षा, और नीलू ने अपने तरीके से अंसारी जी से आकांक्षा के परिवार और उसके बारे में पता लगवाया, क्योंकि अंसारी जी भी वहीं के थे। तब अंसारी जी ने दूसरे ही दिन जो नीलू को उसके परिवार और आकांक्षा के बारे में सभी जानकारी देते हुए कहा कि नीलू जी, लड़की बहुत सुलझी हुई है, घरेलू भी है, वह पढ़ाई में भी बहुत होशियार है। तब फिर क्या था, नीलू अपने बेटे के लिए ऐसी ही तो लड़की उसे चाहिए थी और आज आकांक्षा नीलू के घर की दुल्हन बन गई। शादी के बाद सभी चले गए। आकांक्षा और देवांश तब नीलू के पास आकर जो बोले, मेरा और पिताजी के पैर छूने के बाद किरण के भी उन्होंने पैर छू कर कहने लगे, माँ और दादाजी, अब मैं और आपकी बहू आप लोगों के काम से जो आपको रिटायर कर रहे हैं, हम दोनों अब आप लोगों की सभी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाने की कोशिश करेंगे। बस आप लोग हम दोनों को आशीर्वाद और सुझाव समय-समय पर देते रहें। नीलू ने अपने बहू और बेटे को गले लगाकर कहा, सही मायने में तो आज मेरी परीक्षा पूर्ण हुई है। दोस्तों, अगर आपको नीलू की यह कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। राधे राधे।